मायापुरी न्यूज़ में आपका स्वागत है। मैं हूं छाया। आइए देखते हैं बॉलीवुड की खबरें फटाफट। कपिल शर्मा और गिन्नी के रिसेप्शन की तस्वीरें आई सामने।
बारह दिसंबर को कपिल शर्मा और गिनी चतरथ जालंधर में शादी के बंधन में बंधे। शुक्रवार को कपिल ने अमृतसर में रिश्तेदारों और दोस्तों के लिए रिसेप्शन पार्टी का आयोजन किया। कपिल के social media fan club accounts पर रिसेप्शन की फोटो वायरल हो रही हैं। तस्वीरों में कॉमेडियन पर्पल कलर की शेरवानी में नजर आ रहे हैं। वहीं गिन्नी ने मल्टी कलर ट्रेडिशनल आउटफिट पहना है। गिन्नी ने हाथों में लाल चूड़ा, गले में मंगलसूत्र, हैवी नेकलेस, माथे पर टीका पहना है। गिन्नी अपने शादी के हर फंक्शन में खूबसूरत लगी हैं। अमृतसर के बाद कपिल मुंबई में रिसेप्शन पार्टी देंगे, जिसमें बॉलीवुड और टीवी जगत के नामी सितारे शिरकत करेंगे। मुंबई रिसेप्शन चौबीस दिसंबर को हो सकता है। बता दें, कपिल ने गिन्नी से दो रीति रिवाजों से शादी की, पहले हिंदू और दूसरे सिख रस्मों के अनुसार। सोशल मीडिया पर कॉमेडियन की शादी की तस्वीरें चर्चा में बनी हुई हैं।
हिना खान ने बताया पहली बार एडल्ट फिल्म देखना कैसा लगा।
एक इंटरव्यू में हिना खान ने बेबाकी से पहली बार एडल्ट फिल्म देखने का अनुभव शेयर किया। बातचीत में हिना ने बताया, पहली बार एडल्ट फिल्म देखना मेरे लिए आंखें खोल देने जैसा था। हिना खान का लुक आजकल बदला हुआ है। उन्होंने अपने बालों की लेंथ शॉर्ट कराई है, साथ ही हेयर कलर भी कराया है। सोशल मीडिया पर एक्ट्रेस ने अपना न्यू हेयर स्टाइल दिखाते हुए वीडियो शेयर किया है। हाल ही में हिना ने कश्मीर की खूबसूरत वादियों में अपनी पहली फिल्म की शूटिंग की है। वो टीवी और फिल्मों में अपनी मौजूदगी दर्ज करा रही हैं। फिल्म के बारे में बात करते हुए हिना ने एक इंटरव्यू में कहा था, ये महिला केंद्रित फिल्म है जिसे एक खास समय और जगह के बैकड्रॉप पर सेट किया गया है। ये शहर की चहल पहल, टेक्नोलॉजी और कंपटीशन से दूर होगी। मैं नए मीडियम में जाने को एक चैलेंज के रूप में देख रही हूँ। एक्ट्रेस के फैंस को निराश होने की जरूरत नहीं है। जल्द ही कसौटी में हिना खान का ट्रैक शुरू होने वाला है। फिल्म की शूटिंग के बाद वो अपना समय शो को देंगी।
नेहा कक्कड़ ने शेयर किया दर्द दिल।
बॉलीवुड की फेमस सिंगर नेहा कक्कड़ काफ़ी परेशान हैं। प्रोफेशनल लाइफ में खूब नाम कमाने वाली नेहा की पर्सनल लाइफ अच्छी नहीं चल रही है। नेहा का अपने बॉयफ्रेंड हिमांश कोहली के साथ ब्रेकअप हो गया है, जिसका दर्द नेहा ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर फैंस के साथ शेयर किया। लेकिन कुछ ही देर बाद नेहा ने सारे पोस्ट डिलीट भी कर दिए। नेहा ने एक के बाद एक कई पोस्ट इंस्टाग्राम पर डाले थे। नेहा के एक पोस्ट में लिखा था कि हाँ, मुझे पता है कि मैं सेलिब्रिटी हूँ, मुझे ये सब नहीं लिखना चाहिए, लेकिन मैं एक इंसान भी तो हूँ। आज कुछ ज़्यादा ही टूट गई हूँ, इसलिए अब अपनी भावनाओं को कंट्रोल नहीं कर पा रही हूँ। इसी तरह एक पोस्ट में नेहा ने लिखा कि मुझे नहीं पता था कि दुनिया में इतने बुरे लोग होते हैं। खैर, सब कुछ गंवाकर होश में अब आए तो क्या किया। Neha reality show Indian Idol जज कर रही हैं। शो की शूटिंग के दौरान सेट पर जब एक कंटेस्टेंट ने इमोशनल गाना गाया तो नेहा कंट्रोल नहीं कर पाई और फूट फूट कर रोने लगी। इसके बाद नेहा ने सोशल मीडिया पर कई सारे पोस्ट करके फैंस के साथ इस बात को शेयर भी किया।
सोहेल के बेटे के बर्थडे में मलाइका अरोड़ा।
सोहेल खान के बेटे निर्वाण खान ने पंद्रह दिसंबर को अपना बर्थडे सेलिब्रेट किया। इस बर्थडे पार्टी में कई सितारों ने शिरकत की। पार्टी सोहेल खान के नए रेजिडेंस पर दी गई। पार्टी में मलाइका अरोड़ा अपने बेटे के साथ नजर आईं। Salman Khan के बहनोई आयुष शर्मा भी पार्टी में शामिल हुए। डेजी शाह भी पार्टी में पहुंची। इस दौरान वो बहुत ही कूल लुक में नजर आई। उन्होंने व्हाइट टी शर्ट और जीन्स पहनी हुई थी। वहीं सोनाक्षी सिन्हा का लुक भी बेहद स्टनिंग था। वो पार्टी में शॉर्ट्स और शर्ट में नजर आई।
ये रिश्ता क्या कहलाता है कि स्वर्णा का हनीमून प्लान।
टीवी शो ये रिश्ता क्या कहलाता है में सुवर्णा का किरदार निभाने वाली पारुल चौहान ने बारह दिसंबर को बॉयफ्रेंड चिराग ठक्कर संग सात फेरे लिए। शादी के बाद पारुल शो से ब्रेक लेने जा रही हैं। इसकी वजह है उनका हनीमून प्लान। पारुल ने मुंबई के इस्कॉन मंदिर में चिराग संग सात फेरे लिए। शादी के बाद पारुल सबसे पहले अपने दोस्तों और परिवार वालों को रिसेप्शन दे रही हैं। इसके बाद पारुल बहुत जल्द चिराग के साथ हनीमून मनाने मालदीव के लिए निकलने वाली हैं। पारुल ने बताया कि हम नए साल पर एक हफ्ते के लिए मालदीव जाने वाले हैं, क्योंकि काम से इतने दिन की ही छुट्टी मिली है। इसके बाद हम बीस दिनों के लिए लंदन या फिर यूरोप जा सकते हैं।
सैफ के कंधों पर बैठकर एयरपोर्ट पहुंचे तैमूर।
सैफ अली खान और करीना कपूर के बेटे तैमूर अली खान बीस दिसंबर को दो साल के हो जाएंगे। बेटे के जन्मदिन को मनाने के लिए शनिवार रात करीना सैफ साउथ अफ्रीका रवाना हो गए। इस बार सेलिब्रेशन को खास बनाने की तैयारी कई दिनों से चल रही है। आने वाले दिनों में करीना अपने वर्क कमिटमेंट के चलते साउथ अफ्रीका गई हैं। इस वजह से सैफ और तैमूर भी उनके साथ पार्टी करने निकले हैं। एयरपोर्ट पर तैमूर सैफ के कंधों पर नजर आए, उनके साथ करीना कपूर भी नजर आई। पिछले दिनों तकरीबन दो हफ्ते पहले से ही तैमूर के बर्थडे का सेलिब्रेशन शुरू हो चुका है। बॉलीवुड के अन्य कई स्टार किड हाल ही में उनके घर पहुंचे। खबर है कि तैमूर के बर्थडे से पहले एक खास पार्टी हुई है, जिसमें तैमूर के कई दोस्तों को बुलाया गया है।
इस एक्ट्रेस ने गुपचुप रचाई शादी।
बॉलीवुड में शादियों का सीजन चल रहा है। एक्ट्रेस श्वेता प्रसाद बासु ने भी गुपचुप बंगाली रीति रिवाजों में अपने बॉयफ्रेंड के साथ शादी रचा ली है। श्वेता ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर वेडिंग की फोटो शेयर की हैं। श्वेता ने अपने बॉयफ्रेंड रोहित मित्तल के साथ बंगाली रस्मों से शादी की है। बता दें कि श्वेता ने बॉलीवुड में बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट मकड़ी फिल्म से एंट्री की थी। श्वेता को अपनी इस फिल्म के लिए दो हज़ार दो में नेशनल अवार्ड भी मिला था। श्वेता बसु प्रसाद करीब चार साल से रोहित मित्तल को डेट कर रही थी, जिसके बाद दोनों ने सात फेरे लेने का फैसला लिया है। शादी के बाद श्वेता और रोहित मुंबई में रिसेप्शन पार्टी को होस्ट करेंगे। श्वेता और रोहित बीते दो सालों से लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे थे।
फिल्म डोली में गोली ने मचाया धमाल।
भोजपुरी के जाने माने एक्टर खेसारी लाल यादव की नई फिल्म डोली में गोली टू का वीडियो यूट्यूब पर ट्रेंड कर रहा है। खेसारी लाल के साथ इस फिल्म में काजल राघवानी नजर आ रही हैं। खेसारी लाल यादव और मशहूर अभिनेत्री काजल राघवानी की जोड़ी दर्शकों के बीच काफी फेमस है। इन दोनों के गाने के वीडियो आए दिन इंटरनेट पर वायरल होते रहते हैं। इसी क्रम में इनका एक और वीडियो इंटरनेट पर काफी तेजी से देखा जा रहा है। बता दें कि खेसारी लाल यादव भोजपुरी सिने स्क्रीन के सबसे लोकप्रिय स्टार हैं। उनके स्टारडम का तकाजा ये है कि यूट्यूब पर वर्ल्ड वाइड सुने जाने वाले गाने में उनका गाना टॉप टेन में आता है। तकरीबन हर महीने उनका कोई ना कोई गाना सुपरहिट होता है, तो उनकी फिल्म का इंतजार दर्शकों को बेसब्री से रहता है।
ये है टी आर पी में top five shows.
T R P list में कुमकुम भाग्य पहले और पांचवें नंबर पर है। सीरियल ने नागिन थ्री की जगह ले ली है। अभी प्रज्ञा के बीच चल रहा latest ट्रैक दर्शकों को पसंद आ रहा है। दूसरे नंबर पर है कुंडली भाग्य। एकता कपूर के दोनों शोज कुमकुम भाग्य, कुंडली भाग्य टी आर पी में मजबूत पकड़ बनाए हुए हैं। नागिन थ्री तीसरे नंबर पर है। कई महीने से ये शो पहले नंबर पर काबिज रहा, लेकिन इन दिनों शो की टी आर पी में पहले के मुकाबले गिरावट देखी जा रही है। पांचवें नंबर पर टी वी शो राधा कृष्ण है। सीरियल में कृष्ण और राधा की केमिस्ट्री लोगों को पसंद आ रही है। तारक मेहता का उल्टा चश्मा की टी आर पी में हर हफ्ते गिरावट देखी जा रही है। दर्शकों को शो में दयाबेन की वापसी का इंतजार है। सोनी टीवी का show Indian Idol ten BARC rating में पिछड़ता जा रहा है। शो फिनाले के करीब है।
फिल्म पीके ले ले आज सेल्समैन का शानदार प्रीमियर।
फिल्म पीके ले ले अ सेल्समैन का शानदार प्रीमियर मुंबई के अंधेरी वेस्ट में स्थित फन रिपब्लिक थिएटर में किया गया, जहां इस फिल्म के निर्माता, निर्देशक और कलाकारों के साथ बॉलीवुड की कई हस्तियां भी मेहमान के रूप में मौजूद थीं। यहां गेस्ट के तौर पर सुनील पाल, राकेश सबरवाल, हैरी वर्मा इत्यादि उपस्थित थे। यहां मीडिया के लोग और फिल्म क्रिटिक ने भी फिल्म देखी और इसे एंजॉय किया। प्रीमियर के अवसर पर इस फिल्म के लेखक, निर्देशक और मुख्य अभिनेता मानव सोहल, प्रोड्यूसर शैलेश गोसरानी, अभिनेत्री श्रावणी गोस्वामी, संगीतकार नायाब अली, बैकग्राउंड म्यूजिक कंपोजर राजा अली और फिल्म के प्रचारक रमाकांत मुंडे मौजूद थे। इस फिल्म में मानव सोहल और ब्रजेंद्र काला ने पीके और लेले नाम के ऐसे सेल्समैन का रोल किया है जो लड़कियों के अंडरगारमेंट्स बेचते हैं।
मायापुरी न्यूज़ में इतना ही। कुछ देर में फिर हाजिर होंगे बॉलीवुड की तमाम अपडेट्स के साथ। देखते रहिए Mayapuri Cut.
बॉलीवुड की अपडेट्स और गॉसिप न्यूज के लिए Mayapuri Cut सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे अपडेट्स जानने के लिए बेल आइकन जरूर प्रेस करें।